बहुत खुशी के साथ हम शुरू कर रहा है आज का कार्यक्रम, that is UPPSC lecturer exam का पेपर एनालिसिस। ये एग्जाम दो पेपर में हुआ है, paper one and paper two. Paper one में 25 क्वेश्चन, तो पेपर वन में 25 क्वेश्चन आया है हिंदी से। लेकिन हिंदी जिसको आपको लगता है बहुत ही इजी लैंग्वेज है, क्वेश्चन जब बनाया जाता है उतना इजी नहीं रहता है। अब यूपीपीएससी किसको फॉलो करता है? सिविल सर्विस को। इसलिए सिविल सर्विस का जैसे हिंदी का पेपर होता है उसी टाइप का आता है। इसलिए अदर देन दिस यूपीपीएससी के छोड़ के मैंने बोला था कि जितना यूपी का पीएससी का आधार एग्जाम होता है वहां से जो हिंदी आता है उस हिंदी को फॉलो करें। तो जो लोगों ने फॉलो किया उसके लिए ये थोड़ा सा आसान रहा, नहीं तो जो लोगों ने फॉलो नहीं किया उसके लिए ये बहुत ही मतलब दर, दर्दनाक दर्दनाक रहा Hindi. Hindi is not easy. जिसको भी लगता है, अगर आप बोलते हो हिंदी इज वेरी इजी, मैं आपको क्वेश्चन पेपर दिखा रहा हूं, आप आंसर दे के दिखाओ। Anyone if you think that Hindi is very easy, तो मैं आपको क्वेश्चन पेपर दिखा रहा हूं, 25 क्वेश्चन है, उसका आंसर निकाल के दिखाओ। आपको ए भी लगेगा सही है, बी भी लगेगा सही है, सी भी लगेगा सही है, डी भी लगेगा सही है, ठीक है। मतलब सबसे इंपॉर्टेंट बात है उसमें चारों ऑप्शन आपको सेम लगेगा, सही लगेगा, and that is a problem. इसलिए that need proper study, and that study किसके लिए ना, यूपी का, यूपीपीएससी का जो एक्चुअली पब्लिक सर्विस कमीशन का जो कमीशन का आयोग का जो आधार एग्जाम होता है उसमें जैसा हिंदी आता है ऐसा आएगा। That was prediction and that is prediction and वो फॉलो किया है। तो इसके चक्कर में हिंदी में ज्यादा मार्क्स खींचने का आप कोशिश ना करें। अब आता है टेक्निकल विषय में, टेन निकल गया बट आंसर ना निकला। हाँ मयंक बोल रहा सर टेन निकल गया बट आंसर ना निकला, ये हिंदी ले डूबा। बट मयंक देखो ये कॉम्पिटिटिव एग्जाम है, मयंक ये कॉम्पिटिटिव एग्जाम है, ठीक है, आ, और कॉम्पिटिटिव एग्जाम में अगर डिफिकल्ट है तो सबके लिए डिफिकल्ट है, इसमें कोई सोच विचार करने का मैं तो जरूरत नहीं देखता हूं। भाई डिफिकल्ट है तो सबके लिए डिफिकल्ट है, तो इसके लिए ज़्यादा दिक्कत का विषय नहीं है कि आपका डिफिकल्ट तो हिंदी सबके लिए डिफिकल्ट है, तो इसमें आप क्यों सोच रहे हो, ठीक है। तो बोला सर कितना स्कोर करना चाहिए हिंदी 25 में, अगर आपने 15 क्वेश्चन करेक्ट कर दिया तो मतलब आप जो है इस लेक्चरर पद के लिए आप तैयार हो जाइए। 15 मार्क्स 15 क्वेश्चन से ज़्यादा आपका आना चाहिए, ठीक है। अब थोड़ा मैं देख लेता हूं कि मेरा पेपर पेपर आने के बाद स्टूडेंट ने क्या क्या मैसेज भेजा। अब इतना सारे मैसेज है एंड सारे का नंबर हम शेयर नहीं कर सकते फॉर द प्राइवेसी, तो इसलिए मैंने एक दूसरा नंबर में सारा मैसेज को फॉरवर्ड करके मैं आपको दिखा रहा हूं कि स्टूडेंट टॉक, स्टूडेंट क्या बता रहा है उसके बारे में देखिए। एंड हो सकता है इसमें आपका भी मैसेज हो, आपने जो मैसेज किया वो भी इसमें होगा, ठीक है। मैं थोड़ा साइड होता हूं तो आपको देखने में इजी रहेगा। सबसे पहले मैंने तो मैंने तो टेक्निकल का बात करूंगा और मुझे स्टूडेंट टेक्निकल की बात करता है। इजी था, ईएससी के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन रिपीट हुआ था, ठीक है। नेक्स्ट होता है ये एक्चुअली मैंने जो फॉरवर्ड किया वो टाइम उसमें दिख रहा है, वो टाइम स्टूडेंट का टाइम नहीं है। नॉन कन्वेंशनल मशीनिंग का तीन क्वेश्चन है। नॉन ट्रेडिशनल मशीनिंग पढ़ा पढ़ा के मैंने आ, आपको कितना चीज बताया और और ये भी मैं बताया था कि मंडल से पढ़ने के बाद धरती में कोई ऐसा एग्जाम नहीं है जिसमें क्वेश्चन का सॉल्यूशन ना निकले। ये सर आपके एफ ए सीरीज का था, तो एफ ए ए सीरीज जो किया है उसको पता है क्या हुआ। From material science repeated question था ईएससी का, ठीक है। एटम का, atoms of H C P hexagonal close packed का कोऑर्डिनेशन नंबर क्या था, ठीक है। जर्मन सिल्वर था, एलोइंग एलिमेंट ऑफ स्टील था। एग्जाम ठीक गया है, जीएस में थोड़ी प्रॉब्लम थी, ज्यादा ध्यान नहीं दे पाया। जीएस भी बहुत डिफिकल्ट आया है, जीएस आसान नहीं है, जीएस भी बहुत, पेपर टू में जीएस है उसमें डिफिकल्ट आया है। टेक्निकल बेसिक ही थे, ज्यादा कैलकुलेशन भी नहीं था, ठीक है। सर अटेम्प्ट 180 आउट ऑफ 200 किया, तो आपका 180 किया है तो बहुत अच्छा किया आपने। And zero in non tech, non tech में जीरो नहीं भाई, उससे दिक्कत नहीं है, नॉन टेक में अगर जीरो भी है लेकिन आपका अगर मार्क्स उतना आता है तो आ जाएगा। वही आता है, वही आया है और वही आएगा, वही आ, आता आता रहेगा, तो वही देख लो कि आपको वही आया है। अभी पेपर देखकर निकला निकला सर, पेपर देखकर निकला सर, ठीक है, मजा आ गया, ठीक है, अच्छा हुआ सर। सोम और प्रोडक्शन एक भी नहीं छूटा, मतलब सोम मंडल से पढ़ने के बाद जिंदगी में किसी का टॉपिक थोड़ी छूटता है। सर यूपीपीएससी यही से पहले टोम पूरा करा दीजिए प्लीज भाई, यही से पहले पूरा टोम खत्म हो जाएगा, इसमें आप निश्चिंत रहे। Polytechnic was UPSC polytechnic polytechnic was easy to moderate, moderate मतलब इसलिए बोल रहा है कि वो नॉन टेक वाला एंड हिंदी में टेक्निकल वाला मस्त हुआ है, बहुत ही सिंपल था। वो टेक्निकल का बात कर रहा है अबाउट About about touches every topic, सारे टॉपिक से क्वेश्चन आया है। रिन्यूएबल से सिर्फ दो क्वेश्चन आए थे। एंड uh, उसके बाद सर आपका एफए बहुत ज़्यादा uh, ज़्यादातर काम आया आज, ठीक है। यूपीएससी लेक्चरर में भी एचएमटी पूरा वही था, सोम भी वही था, एनटीएमएम का ईडीएम सो जो जो आपने हुआ था वही आया है। सूंघ के कर दे कर देने वाला क्वेश्चन है, ठीक है, क्वेश्चन आया है, सूंघ के कर देने वाला क्वेश्चन है। Som was very easy, Mandal jugaad always rock, thanks, thank you so much Guruji. Student who have done previous year GATE and ESE going to score really very good. Most of the question in paper 1 was direct repeated question of GATE and ESE special GATE previous year question were more in SOM, TOM and mechanics etc. Paper level was easy to moderate. Few theory questions were uh, data data type, actually data type होगा वो टाइपिंग में होगा। Most of the calculation can be easily done without calculator. Direct question the, the हमारे क्लास से no data change, shift, uh, shifting of load, deflection of beam and many more. Always rock, ठीक है। Thank you so much Guruji. Student who have done this previous year question, ये तो आपका बता दिया। Paper lower moderate to easy. आपके नॉन मैकेनिकल मशीनिंग के भर भर के क्वेश्चन आया था, सर जी जुगाड़ आपका ही लगेगा। And that is the rocking question कि जिसमें हमने बोला था कि टुडे योर जुगाड़ वर्क इन एग्जाम, टिक टिक का मतलब लिक्विड क्वेश्चन नंबर 120। मतलब इतना तो मैंने अभी तक देखा, अभी उसके बाद भी मेरे पास अभी बहुत सारे क्वेश्चन आंसर आ चुका है, आप भी भेज सकते हो, ठीक है। ऐसे एग्जाम के बाद तो आपका भी मैसेज हम दिखाएंगे, आप निश्चिंत रहे। लेकिन अभी भी मेरे पास और भी बहुत सारे क्वेश्चन आ चुके, और भी बहुत सारे मैसेज आ चुका है, और भी बहुत सारे <laughs> मैसेज आ चुका है, तो सारे अभी हम बता नहीं सकते, जो लोग पहले बताए थे उन्हीं का मैंने मैसेज कॉपी किया था। अब सवाल है सर पेपर का थोड़ा बात करिए, कितना मार्क्स आना चाहिए, जो भी एग्जाम दे के आया है उसका सबसे इंपॉर्टेंट वही इच्छा होता है कि सर बताइए हिंदी जीएस में बाकी स्टूडेंट ने क्या कर लिया। मेरे पास जितना इंफॉर्मेशन है हिंदी एंड जीएस में कोई कुछ नहीं उखाड़ पाया। इसका मतलब अगर आपने अच्छा मार्क्स नहीं ला पाया हिंदी एंड जीएस में तो आप दुख दुखी मत रहे। बट टेक्निकल में टेक्निकल में अगर आपने वीक करके आया तो कुछ नहीं होगा, ये भी ध्यान रखें। टेक्निकल जो क्वेश्चन आया था जो प्रेडिक्टेड है वही आया है, तो सारे लोगों का प्रेडिक्टेड जब क्वेश्चन होता है उसमें अच्छा स्कोर आ जाता है। तो जनरली मैंने जो देख रहा हूं आपका पेपर वन, एक्चुअली यहां पे बहुत खतरनाक चीज है यूपीएससी में, ये हमारा बहुत बड़ा लोचा का विषय है। यूपीएससी में engineering service and civil service में दोनों का पेपर वन पेपर टू अलग करते हैं।
पेपर वन पेपर टू डिफरेंट होता है। बोलता है क्या paper one paper two different होता है, what is paper one paper two, क्या पेपर वन पेपर टू डिफरेंट होता है। जो यूपीएससी है उसमें क्या करता है, paper one, what is paper one and paper two, तो उसके केस में क्या होता है ना, यूपीएससी जो आपका ये सिविल सर्विस का जब बात करोगे, सिविल सर्विस, तो आप जैसे ही सिविल सर्विस का बात करोगे, किसका बात करोगे, सिविल सर्विस, उसमें जो पेपर वन है सोम टोम इंडस्ट्रियल डिजाइन, ये जो पार्ट है यही पार्ट आपका सिविल सर्विस में पेपर वन है एंड ये यूपी पीएससी में भी पेपर वन है, this is also paper one. तो इस पेपर में कुछ ऐसा क्वेश्चन होता है जिसका आंसर यूपीएससी भी नहीं दे सकता करेक्ट, ना यूपीपीएससी दे पाएगा, इसलिए हम इसमें पांच मार्क्स कम एक्सपेक्ट करते हैं। ये ऐसा टॉप सब्जेक्ट है, ऐसा टॉपिक है, ना तो यूपीएससी आज तक करेक्ट आंसर दे पाया और ना तो यूपीपीएससी दे पाएगा, तो उसके चक्कर में कुछ क्वेश्चन का इसमें गलती होगा, यूपीएससी का भी होता है, यूपीपीएससी का भी होगा। इसके चक्कर में फाइव मार्क्स का कम करके रखिए, तो इसमें एक्सपेक्टेड 75 टू 80। तो आप अगर 75 general category, this is for general category, तो this is for general, general category, तो उसमें अगर 75 टू 80 प्लस 80 क्वेश्चन आपने करके आया, 80 क्वेश्चन not marks and technical का आउट ऑफ 100, तो आप डीजे लगा के नाच सकते हैं। 75 से 80 क्वेश्चन आपका अगर करेक्ट है तो आप डीजे लगा के नाच सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। पेपर वन। पेपर टू में ऐसा कोई दिक्कत नहीं है। पेपर टू में जनरली उसका जो क्वेश्चन है स्टैंडर्ड क्वेश्चन होता है, इसके चक्कर में पेपर टू में आपको ज्यादा टेंशन लेने का जरूरत नहीं है। Paper two technical, paper two technical, technical जो पेपर होता है उसमें अगर आपने 80 प्लस किया आउट ऑफ 100 तो आप डीजे लगा के नाच सकते हैं, क्योंकि अभी आयोग के पास एक ये है कि भाई ज्यादा लोगों को हम इंटरव्यू में नहीं बुलाएंगे।
क्यों भाई? कोरोना टाइम चल रहा है, इस टाइम में ज़्यादा बंदा से इंटरेक्शन करने का जरूरत नहीं है, इसलिए 1.2 से 1.3 टाइम्स मैक्सिमम हम मान सकता है इंटरव्यू में बुलाया जाएगा। कितना बंदा को बुलाया जाएगा ना, मैक्सिमम हम मान सकता है इंटरव्यू में बुलाया जाएगा आपको 1.5 टाइम्स मैक्सिमम। 1.2 से 1.3 होता है टाइम्स ऑफ द वैकेंसी। तो मैंने मैक्सिमम भी उम्मीद किया तो 1.5 टाइम्स इंटरव्यू में बुलाया जाएगा। तो यूपीपीएससी का एई का जो एग्जाम हुआ था उसमें, एई का जो एग्जाम हुआ था उसमें 520 से प्लस ही था उसका कट ऑफ जनरल का, ए रिटर्न का, आउट ऑफ 700 कितना होगा 750। तो 750 में जिसका 520, 20 भी नहीं, ये तो और भी ज्यादा था, 30 40 ऐसे रेंज में था। तो अगर आपका marks including GS including Hindi 500 से ऊपर है तभी आप उम्मीद रखिए। बोला सर 500 आप क्यों कर दे रहा है? क्योंकि इसमें यूपीएससी का जो एई से नंबर ऑफ वैकेंसी ज़्यादा है, इसलिए कट ऑफ थोड़ा सा हम इसको कम मान सकता है। इसके चक्कर में 500 से 550 इस रेंज के अंदर जो भी है, जैसा अगर if you are your score is 550 plus तो आप तो 100% सेफ है, आप इंटरव्यू का प्रिपरेशन शुरू कर दे। अगर आपका 550 से 550, 500 से 550 के बीच में है, 550 के बीच में है, तो आप जोन जो है आप थोड़ा सा रिस्क जोन में हो, हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है। बट अगर लेस देन 500 है, अगर 500 से आपको लेस है, लेस देन 500 है, तो आप जो है उम्मीद ना करें। This is for general category, this is for general category, आप उम्मीद ना करें। This is Mandal's prediction, this is Mandal's prediction. आप इसमें जो है कि 1.5, नो सर, वन, 1.15 का रूल है, one one is to one is to क्या बोला 15 का रूल है। इंटरव्यू में जरूर बुलाएंगे, कोई बात नहीं, मिनिमम वन इज टू टेन बुलाएंगे आपको। आप उम्मीद कर रहे हो और मंडल डेटा के साथ बता रहा है <laughs> ठीक है, आप उम्मीद कर रहे हो one is to ten, one is to fifteen, जो आपका उम्मीद है, अच्छा उम्मीद है रविंदर, आपका उम्मीद बहुत बड़ा है, बट इतना उम्मीद आप करते हो तो आप थोड़ा याद करो कि यूपी पीएससी एई जो एग्जाम हुआ था उसमें कितना बुलाया था, यूपीपीएससी एई में कितना बुलाया था। अगर आयोग का रूल है कि 10 गुना बुलाऊंगा तो 10 गुना बुलाया था क्या भाई? 1.1 1.2 में रुक गए थे। तो इसके चक्कर में बहुत ही ज़्यादा, अभी कोरोना टाइम है, ज़्यादा लोगों को नहीं बुलाएंगे, ठीक है। रविंदर कसाना, तुम कहाँ पे वर्किंग हो? तुम जो मेरे से जो अगर ऐसे होता तो तुम ऐसे घटिया टाइप का बात बोल ही नहीं सकते, ठीक है।
क्योंकि one is to ten UPPSC AE का जो एग्जाम हुआ था उसमें कितना था। फल फालतू ऐसे डिस्कशन में ऐसे लोगों से बोलने का कोई जरूरत नहीं है जिसके पास ना तो डेटा है ना तो इन्फॉर्मेशन है। One is to ten to one is to fifteen times बुला लेगा। मतलब क्या है कि पूरा यूपी का जितना पॉपुलेशन है सबको बुला लो एग्जाम के इंटरव्यू के लिए। मतलब ऐसे जो है कि जितना पॉपुलेशन है सारे को बुला लो इंटरव्यू के लिए, ऐसे टाइप का, मतलब ऐसे टाइप का सोच ना रखे आप, इतना भरोसा ना करें। जो हुआ था मैं वो बता रहा हूँ, क्योंकि ये कोरोना टाइम है, इसके बाद ओमिक्रॉन भी है, ठीक है, ओमिक्रॉन ना कौन सा कोरोना रहा ना अभी कोरोना का, तो उसके चक्कर में ज़्यादा नंबर ऑफ कैंडिडेट को इंटरव्यू में नहीं बुलाया जाएगा। इसके लिए आप निश्चिंत होकर बैठे। अब हंड्रेड मार्क्स का होगा, ये हंड्रेड मार्क्स का होगा इंटरव्यू, तो उसके लिए हंड्रेड मार्क्स। अब चलो इसके प्रेडिक्शन में ज़्यादा बात ना करें, क्योंकि प्रेडिक्शन इज प्रेडिक्शन। अब प्रेडिक्शन का हंड्रेड परसेंट अगर सही होता तो हम प्रेडिक्शन क्यों बोलते उसको। हंड्रेड परसेंट अगर दुनिया में किसी का प्रेडिक्शन सही होता तो हम उसको क्यों बोलते भाई ये प्रेडिक्शन है, तब तो हम करेक्ट ही बोल देते हैं। तो थोड़ा पेपर देखा जाए, आप मंडल के साथ पेपर देखा जाए कि पेपर में क्या क्या आया था, पेपर देखा जाए। मैं थोड़ा सा क्वेश्चन देखता हूं, ये महत्वपूर्ण सूचना जो अनुदेश जो आपको दिया गया, and this is the paper. थोड़ा सा टेढ़ा मेढ़ा होगा क्योंकि स्टूडेंट भी तो हमें जो भेज रहा है तो वो भी तो ऐसे अच्छा इसमें गाड़ी में बैठ के, कोई कार में बैठ के मंडल के पास भेज रहा है पेपर, तो उसको I should be thankful to them and you also, क्योंकि उन्होंने पेपर भेजा, स्टूडेंट ने मुझे पेपर भेजा, तभी मैं आपको दिखा सकता हूँ, दिखा सकता हूँ। जैसे कुछ लोग बताते हैं, बताते हैं ना कि हिंदी में मैं बता दूंगा, ऐसे ऐसे क्वेश्चन आता है, ठीक है, शब्द की किताबें उपसर्ग है, मुझे कितने उपसर्ग, वो उप उपंग पता नहीं भाई, बताओ भाई, बताओ तुम लोग बताओ उसमें क्या लिखा है, आप अगर पढ़ सकते हो तो बताओ, मुझे हिंदी भी ठीक ढंग से पढ़ना आता है। दूस व्यवहार, पता करना है, दूसरा व्यवहार शब्द में कितने उपसर्ग है, ठीक है, आप ऐसे कुछ बोला गया, इस टाइप का क्वेश्चन है, ठीक है। इसमें आकाश का पर्यायवाची शब्द है, इसमें से आकाश का पर्यायवाची शब्द के उप पुष्कर पंचब ऐसे ऐसे चीजें, ठीक है। ये आपका अनेकासी अनेक अनेकार्थी शब्द अर्थ का इसमें एक अर्थ नहीं है, पता नहीं कौन सा नहीं है। अब किसी के पास मैं किसी हालत में पढ़ रहा हूं, आप मेरा हालत समझे, I am Bengali person, मैं इसको पढ़ पा रहा हूं, बहुत बड़ी बात है। किसी के पास रखी हुई दूसरे की वस्तु इस वाक्यांश के लिए इसमें से एक सही शब्द नहीं है, ठीक है, ये आप कहा क्या है। अंडे का शाहजादा इस मुहावरे का सही अर्थ क्या है, इसमें से एक वाक्य है, वाक्य में उपादान कारक नहीं है। अब जो सारे आंसर देखिए, आंसर देना मुश्किल होगा, क्वेश्चन आसान लगेगा, आंसर जब देने जाओगे तब मुश्किल। क्वेश्चन तो आसान ही होता है, आंसर मुश्किल होता है, <laughs> ठीक है। क्वेश्चन तो सारा आसान होता है, बट उसका आंसर जो है वो देना मुश्किल होता है। और उसके बाद अगर माइनस निगेटिव मार्किंग लगा देंगे तब तो बंदा का जीरो से ऊपर आना भी मुश्किल होता है। तो इसलिए ये जो क्वेश्चन दिया गया, ये आपको देख लीजिए, युद्ध करने के इच्छा रखने वाला इस वाक्यांश के लिए एक उपयुक्त शब्द है, ठीक है। अब आपका दान की दान की बच्चियां के दांत नहीं देखा देखे जाते, ये सब जो है कोष्ठक में अंकित विराम चिन्ह का इसमें से एक नाम गलत है, वो क्या है? परीक्षा शब्द का संधि विच्छेद करे। एंड uh, निम्नलिखित में गुफा का पर्यायवाची शब्द क्या है वो बताइए। ये सब सारे क्वेश्चन है। तो अब आ गया हमारा हमारा एरा। एंड आपको पता है मंडल ऐसे ऐसे क्वेश्चन कितना करा चुका है कि आप इसको ये जो इसको आप ओ माने, इंजीनियरिंग मैकेनिक्स माने, बट इंजीनियरिंग मैकेनिक्स का जो कॉन्सेप्ट है वो हमने ऐसे ऐसे करके दिए थे, तो ये आपका सुन के ही हो जाएगा। Primary direct crank and reciprocating engine position 30 degree clockwise and secondary reverse crank का कहाँ पे पोजीशन होगा, ठीक है। इसके बाद आप देखिए बिंदास सुन के ही बता देंगे, सिंपल क्यूबिक स्ट्रक्चर है, उसका पैकिंग फैक्टर कितना है, बोला सर सिंपल क्यूबिक होता है पॉइंट फाइव टू, आपका बॉडी सेंटर्ड क्यूबिक में कितना होता है ना, बीसीसी स्ट्रक्चर में होता है point six eight and FCC structure में होता है, डायमंड क्यूबिक स्ट्रक्चर में कितना होगा वन। तो ऐसे इसके हिसाब से आपका यह आ जाएगा। तो दिस इज डायरेक्ट क्वेश्चन है, बट जो लोग डायमंड क्यूबिक नहीं रट के गया उसका तेल निकालेगा। डायमंड क्यूबिक जो नहीं रट के गया, अभी जो मैं पढ़ा रहा था उसमें डायमंड क्यूबिक भी पढ़ा रहा था, तो डायमंड क्यूबिक अगर नहीं पढ़ के गया वो भी आपको ध्यान रखना होगा कि वो आपको आंसर, और बाकी तीन से हो जाएगा, बट डायमंड क्यूबिक रटा होना चाहिए। The equation of the motion of the spring mass damper equation ये दे दिया गया, ठीक है। डैम्पिंग फैक्टर इसमें कितना हो जाएगा, ऐसे जुगाड़ लगा के आप देख लीजिए कि आपका तीन हो जाएगा। सेंट्रीफ्यूगल कास्टिंग में लाइटर इंप्योरिटीज कहाँ होता है, बोला सर सारे लाइटर इंप्योरिटीज अंदर में कलेक्टेड होता है, इसके चक्कर में इसका collected at the centre of the casting. Centre बोलना ठीक नहीं, इनर साइड बोलना चाहिए, बट वो है नहीं ऑप्शन में। Inside centre of the casting, भाई सेंट्रीफ्यूगल कास्टिंग में सेंटर में कहाँ से जाएगा, वहां तो खाली रहता है, तो ऑप्शन नहीं है, वो होना चाहिए था inner side of the casting होता है। तो ऐसे मैं बोला था ना क्वेश्चन में थोड़ा बहुत गलती होता है। ये देखो मैंने टोम में कितना दिन से काली पढ़ रहा था, काली इसको घुमा घुमा के पढ़ रहा था भाई, ऐसे करके आपका इस लोकेशन का थ्री आर बाई टू, इस लोकेशन का थ्री बी बाई टू होगा, इसका भी होगा, इसका we by two होगा, तो इसके चक्कर में यहाँ पे कितना होगा, मतलब आप यहाँ पे जो इस लोकेशन का, इस लोकेशन का तो आपको ये आपका इंस्टेंटेनियस सेंटर है, वहां से यहाँ तक जाएगा तो ओमेगा निकाल ले, यहाँ पे ओमेगा निकाल ले और ओमेगा निकाल के इसके हिसाब से ओमेगा इंटू दिस करे तो आपका आंसर आ जाएगा। तो इस तरह से जुगाड़ लगा के भी आप आंसर निकाल सकता है। एंड ये इंस्टेंटेनियस सेंटर मेथड से निकलना सबसे बेटर रहेगा। जो का, एक क्वेश्चन में काली करा रहा था, कई बार करा रहा था कि जुगाड़ लगा ला के बंदा को सुना रहा था कैसे होगा, तो ये आप ध्यान रखिए ऐसे ऐसे क्वेश्चन आया है, आता है।
आएगा। Full depth of the involute spur gear में मिनिमम नंबर ऑफ टीथ कितना होता है, ठीक है, मिनिमम नंबर ऑफ टीथ कितना होना चाहिए एंड उसका प्रेशर एंगल के चक्कर में ये आपका एक दे दिया गया, उसके हिसाब से इक्वेशन बना के दिखाइए, तो इक्वेशन बनाने के बाद मिल जाएगा। Magnitude of the resultant two forces equal magnitude of the same magnitude bit angle between this आपका कितना होना चाहिए। एंगुलर एनुलर डिमांड, ये तो आपका root over two U R R into I C divide by two into U into R divide by I C कर देंगे, जैसे कर देंगे तो आंसर आ जाएगा आपका थ्री हंड्रेड। मतलब ऐसे बहुत ही सिंपल सिंपल क्वेश्चन है, ये तो सुन के हमने कितना बार करा, three W L by eight होता है, ये आपको आर का वैल्यू कितना होगा P L cube by three into this, ये आपका थ्री डब्ल्यू एल, ये तो डायरेक्ट क्वेश्चन है जो हमारा बुक के ही है। थ्री टू वन प्रिंसिपल किसके लिए होता है, जिग एंड फिक्सचर डिजाइन के लिए होता है, तो उसके में लोग डिजाइन और लोकेटिंग द पिन के लिए होता है। कोऑर्डिनेट नंबर ऑफ क्रिस्टल कितना होता है ना, आसपास में कितना नियरेस्ट नंबर है उसका होता है, तो ये सब तो सुन के ही हो जाएगा answer. A simple pendulum of the length is, तो आपका पेंडुलम का केस है, उसमें आपको फॉर्मूला लगा के करना पड़ेगा। एंड uh, ये आपका होता है worm gear, cross gear, bevel gear, वो सब तो डायरेक्ट क्वेश्चन यहाँ पे दिख ही रहा है। इसके बाद uh, आपका ये जो क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन मेरा बुक का ही है एंड कुछ लोगों ने तो मतलब वो भी नहीं देखा, देखा मंडल का डेटा है, मंडल का बुक है, ये होगा आंसर, सी होगा, C will be the answer. तो आपका सी गेट का भी क्वेश्चन है, और गेट का गेट में भी पहले आया था। इनिशियल स्ट्रेस फ्री, ये भी आपका क्वेश्चन है, मंडल का इसमें नोट में सर्च दो दिखा दिख जाएगा, मंडल का नोट में सर्च दो, जो भी क्वेश्चन होना, जैसे जो भी मेरे टॉपिक से पढ़े हो सर्च दे दो, ये क्वेश्चन मिल जाएगा, ठीक है। Most important of the EDM electronic machine में थर्मल कैपेसिटी, क्योंकि हीट देके मेल्ट करके मेटल को निकालना है। ये आपका फिलेट वेल्ड है, ये आपका फैक्टर ऑफ सेफ्टी आपका डिजाइन से करना पड़ेगा। Binding in the cemented carbide tool is, cemented carbide tool में क्या होता है, फाइव परसेंट से बारह परसेंट कोबाल्ट होता है। ये कितना बार पढ़ाया, क्योंकि आपको जो लोगों ने पढ़ा था आ, मेरे से, तो उन लोगों को पता है कि जो सीमेंटेड कार्बाइड टूल होता है उसमें फाइव टू ट्वेल्व परसेंट कोबाल्ट होता है बाइंडर, लिक्विड फेज सिंटरिंग करके बनता है, पाउडर मेटलर्जी वाला, उसमें सर्च तो दिख जाएगा आपका सीमेंटेड कार्बाइड टूल में कोबाल्ट बाइंडर लगता है फाइव टू सेवन परसेंट, वो भी लिखा होगा। ये सब सारे जितना भी क्वेश्चन है, body centred, body moving upward and acceleration in this, आपका इंजीनियरिंग मैकेनिक्स का क्वेश्चन है। कैम कार्ड, कैम कार्ड ड्राइव का क्वेश्चन आ गया, फ्लाई व्हील का क्वेश्चन आ गया, उसमें जैसे mathematical technique of the finding best limited resource आपका लिमिटेड इसमें कौन सा हो जाएगा। उसके बाद find the variable of this, x आपका दे दिया गया, आपका वी देना चाहिए और एक्सेलरेशन चाहिए तो आपका दोबारा डिफरेंशियल कर दीजिए, हो जाएगा। उसके बाद ये आपका ये भी इंजीनियरिंग मैकेनिक्स का क्वेश्चन है, तो ठीक है, मतलब कोई ऐसा ज़्यादा लोचा वाला क्वेश्चन तो है नहीं। Following test is known as the micro जो है हार्डनेस टेस्ट। आप माइक्रो हार्डनेस टेस्ट मेरा मटेरियल में सर्च दो, आपको दिखेगा नूप टेस्ट। नूप जो टेस्ट है वो माइक्रो हार्डनेस टेस्ट में आता है। अगर नूप नहीं होता तो विकर्स होगा, नूप नहीं होता तो उसमें आंसर होता विकर्स होता, बट नूप है तो नूप होगा उसका आंसर, ठीक है। ये single degree of freedom, single degree of freedom, just इसका कैलकुलेशन करिए, अपने आप आ जाएगा answer. Electro electro discharge machining the best surface finish will obtain obtain at, क्योंकि आप जब बेस्ट सरफेस फिनिश चाहते हो कम से कम मेटल निकालना है तो उसका एक बार में कम मेटल निकाले तो जाके बेस्ट सरफेस फिनिश आएगा। वो आपका steel specimen is stressed and slightly above the yield point and then unloaded its yield strength, जो आपका जो है A stressed specimen of stress slightly above the yield point and then unloaded, its yield strength will increase, decrease होगा, इसका इंक्रीज होगा, ठीक है। इसका कारण क्या है? इसका कारण होता है कि वो स्ट्रेन हार्डन हो जाएगा, वो मेटल स्ट्रेन हार्डन हो जाएगा। आप इसको सर्च दो, मेरा क्वेश्चन है, मेरा सेट का क्वेश्चन है, मेटल फॉर्मिंग में सर्च दो, मिल जाएगा ये, ठीक है। आप जाके थिन वॉल्डेड सिलेंडर है तो सबको पता है इसमें क्या होता है, Poisson ratio of a perfectly incompressible linear elastic material. जैसे ही बोला ये, आप ये भी सर्च दो क्वेश्चन मिल जाएगा आपका, पॉइंट फाइव होगा, मतलब म्यू का वैल्यू हाफ होना चाहिए। Minimum number of operation required for the microprocessor with eight data pin of the read in 32 bit word जो है उसमें कितना होना चाहिए, तो minimum of operation required in the microprocessor with eight data point pins to read the 32 bit, तो उसके चक्कर में आपका कितना मिनिमम नंबर ऑफ ऑपरेशन होना चाहिए, चार ऑपरेशन से हो जाएगा। तो वो कर किया नहीं, यूटेक्टॉइड सिस्टम ऑफ द यूटेक्टिक, जब टिक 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 करेगा तो एक लिक्विड होना चाहिए, लिक्विड होना चाहिए, टिक टिक वही बता रहा था, लिक्विड होना चाहिए। और भी क्वेश्चन है शायद। अनेबल अन ये फोर्स का क्या होना चाहिए, ठीक है। इसका discharge of a centre of gravity of the centre, ये आपका आर रेडियस हेमिस्फीयर हो गया। लीनियरली हार्डनिंग प्लास्टिक का बात हो गया, ठीक है। इसमें ग्लास होगा और कॉपर होगा, किसके बारे में बात किया गया। एंड एबीसी एनालिसिस आपको तो इन्वेंट्री कंट्रोल में लगता है, वो भी मैं पढ़ाया था, ठीक है। थोड़ा सा ढंग से आया नहीं ये वाला पार्ट, ये वाला पार्ट तो उसका हाथ हिल गया होगा, गाड़ी में बंदा फोटो खींचेंगे तो होगा ऐसे। The fillet weld side is then effective thickness किसका होगा, दिस ईबीपी आपका कितना होता है, दो two hundred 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 block of subject to hydrostatic pressure, तो उसके चक्कर में कितना आना चाहिए। And eccentric loading, eccentric loading में कौन सा पॉइंट सबसे ज़्यादा लोडेड होता है जहाँ पे बेंडिंग मोमेंट सबसे ज़्यादा होगा। एंड्योरेंस लिमिट क्या होता है, उसके चक्कर में क्या होगा, स्पीड आपका कितना होता है, स्ट्रेट, मतलब आपके सामने सारा क्वेश्चन दिख गया। एंड ये आपका क्वेश्चन है, ब्रिनेल हार्डनेस टेस्ट का नंबर भी, ये सारे जो फॉर्मूला आप चाहते हो तो मंडल का बुक में सर्च दो, अपने आप मिलेगा। Tapered roller bearing can be taken as different of the tension test, आपका टेंशन इसका स्लैक कितना हो जाएगा, कटिंग, ओ हो हो इतना देर बाद मंडल का एक क्वेश्चन आया। इसमें क्या हो गया कि ऐसे सिग्नेचर है, बैक रेक एंगल कौन सा होगा, back rake side rake, end relief side relief, end cutting and side cutting and nose radius होता है। इसके चक्कर में पहले इसको बोलना चाहिए था कि कौन सा ये अमेरिकन सिग्नेचर है कि क्या है, तो उसके चक्कर में बैक रेक साइड रेक होता है, ये पहला वाला बैक रेक होता है, पहला वाला बैक रेक होता है, तो back rake side rake, end relief side relief, end cutting angle side cutting nose radius. तो ये बोला नहीं अमेरिकन, बट बैक रेक बोल रहा तो पहला वाला होगा, तो उसके चक्कर में पहला दूसरा दोनों सीधे दिया, जिसको बैक रेक साइड रेक पे डाउट है वो भी आंसर हो जाएगा। ये आपका बैक रेक पहला वाला है, दैट इज टेन, तो आपका आंसर वहां पे टेन आ जाएगा। कैम फोलर में क्या हो जाएगा, ठीक है, उसका एक्स चार्ट आपका हो गया, feasible solution of the linear programming, truss of ABCD आपका ट्रास के भी एक क्वेश्चन दे दिया गया। इसका मतलब आपके सामने सारे क्वेश्चन दिखा दिया क्या क्या होना चाहिए। Now it's clear for everybody. Polar moment of inertia, उसका पोलर मोमेंट ऑफ इनर्शिया सुन के ही कर सकते हो, कोरियोलिस कंपोनेंट किधर जाता है, ठीक है। इसके बाद annealing, nitriding, mud tempering, not, ये सब सारे क्वेश्चन डायरेक्ट क्वेश्चन है, इसमें कोई ऐसा नहीं नया क्वेश्चन दे दिया गया। तो इसके चक्कर में जो पेपर ये लोगों ने लिया है इससे अच्छा होता कि इससे अच्छा तो ये देखो मंडल का बुक का डायरेक्ट क्वेश्चन है, बुक का जैसे डायरेक्ट क्वेश्चन है कि आपका कैसे होता है, तो डायरेक्ट क्वेश्चन आपका दिख गया।
तो मतलब आप ये भी जो क्वेश्चन है ये भी आ चुका है, ये भी क्वेश्चन आ चुका है, ये भी गेट का ही क्वेश्चन है, ठीक है। ईयर भी दिख जाएगा कौन सा ईयर का है। फोरकास्टिंग टेक्निक आपका एक्सपेंशन स्मूथिंग के केस में होता है कि आपका जो ऐसे होता है, तो इसमें ये क्वेश्चन काल किसने मुझे भेजा था, ठीक है, काल किसी ने मुझे भेजा था कि ये क्वेश्चन और डायरेक्टली वही आ चुका है, काल ही भेजा था, ठीक है, इसमें व्हाट्सएप में, और ये डायरेक्टली आ चुका है। तो इसका जो है यहाँ पे आपको ये हटा दो, इसको हिंज को हटा दो, इसका दस है पाँच हो जाएगा, इंटू दस, पाँच इंटू दस, दस किलोमीटर मीटर हो जाएगा। दिस इज ऑल्सो गेट का डायरेक्ट क्वेश्चन है, वो आपका डायरेक्ट पूछ लिया गया। इसके चक्कर में आपके सामने ये तो दिख ही गया कि भाई question is not very difficult. तो इसके चक्कर में जब क्वेश्चन ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं होता है तो कट ऑफ ऊपर जाता है। एंड ये अगर डायरेक्टली डायरेक्टली क्वेश्चन है, बहुत लोगों ने जम, जम के प्रैक्टिस किया है, एंड जो लोग जम के प्रैक्टिस किया है उसके लिए सब क्वेश्चन बन गया मूंगफली। लेकिन जितना भी मूंगफली बने, आप अगर आंसर सही भी दोगे, ये लोग जिस बुक से कॉपी किया है उसमें अगर गलत आंसर होगा तो लोग गलत आंसर ही लेगा। तो इसके चक्कर में थोड़ा सा इसमें मैं कट ऑफ कम रखा हूँ पेपर टू में, पे, पेपर वन में। यहाँ पे पेपर टू मतलब इंजीनियर सर्विस का पेपर टू, यहाँ पे पेपर वन होता है। तो इसके चक्कर में मैंने इसका थोड़ा कम रखा हूँ कट ऑफ। तो नाउ इट्स क्लियर. तो मेरे हिसाब से पेपर टू एंड पेपर वन के बारे में जो आपको जानकारी चाहिए था वो जानकारी मिला, एंड आपका पेपर टू उसमें भी देख लीजिए। क्या आप क्लियर हुआ विषय? रमेश सर प्रसाद बोल रहे हैं पेपर लीक, मतलब कुछ भी आपका दिल का आरमा पूरा करने के लिए लिख दो, ठीक है। बंदा जो है दिल का आरमा पूरा करने के लिए पेपर लीक में जो मौका मिला अभी बोलते रहो, क्या फर्क पड़ता है। बट मेरे हिसाब से ये सब जो आलतू फालतू बात ना करके हम जो कर सकता है उसका बात करें। और सर छब्बीस से क्यों शुरू कर रहे हो, उससे पहले वाला दो चार दिखाइए ना। आ, इससे इससे पहले बोला सर भाई वो तो आपका जीएस का पेपर है, जीएस का पेपर आपको मैं क्यों दिखाऊं, मैं तो टेक्निकल पर्सन हूं ना। अच्छा, बहुत लोगों ने बाद में ज्वाइन किया, तुम लोगों के लिए मैं बता दूं कि जो पेपर हुआ है इस पेपर में हिंदी डिफिकल्ट है एंड जीएस डिफिकल्ट है, हिंदी डिफिकल्ट है एंड जीएस डिफिकल्ट है। तो हिंदी डिफिकल्ट था, जीएस का क्वेश्चन डिफिकल्ट था, तो जीएस का क्वेश्चन भी डिफिकल्ट था, हिंदी का क्वेश्चन भी डिफिकल्ट था। इसमें जो आंसर टिक किया हुआ है ये मेरा आंसर दिया हुआ आंसर नहीं है, जो आंसर टिक किया हुआ है आ, जो आंसर टिक किया हुआ है that is not my question, ये जो स्टूडेंट ने किया जिसने मुझे भेजा उसका है। तो इसके चक्कर में इसको आप हंड्रेड परसेंट सही ना माने जो आंसर दिया है, ठीक है। Obviously he is a good candidate, तो ज़्यादातर क्वेश्चन सही होगा, ज़्यादातर आंसर सही होगा, लेकिन सब आंसर सही नहीं होगा। पेपर टू में जीएस वेरी डिफिकल्ट, उसमें टेन क्वेश्चन हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं स्टूडेंट से। तो हिंदी में फिफ्टीन क्वेश्चन हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं स्टूडेंट से, एंड जीएस में टेन क्वेश्चन करेक्ट। आप नेगेटिव ना करें, आपको नहीं आता है ना करे, लेकिन नेगेटिव ना करें। मेरा एक ही कहना है कि आप अगर नहीं किया कोई तकलीफ नहीं है, लेकिन आप नेगेटिव मत करके आइए। तो अगर आपने दस क्वेश्चन भी सही सही करके आया।
अगर आपने टेन क्वेश्चन भी सही सही करके आया तो कोई दिक्कत नहीं है, टेन क्वेश्चन भी सही सही करके आया तो आपको जीएस वाला पार्ट से आप बहुत अच्छा किया, मैं मानूंगा, मैं नहीं मानूंगा, सारे लोग मानेगा कि दस क्वेश्चन भी अगर जीएस का आपने करेक्टली कर दिया तो इसमें दस क्वेश्चन भी करेक्टली किया तो उसको भी हम नहीं मान नहीं मानेंगे। लेक्चर में वन पॉइंट इस टू टेन ही बुलाया गया है, अभी तक आपके साथ वीडियो बनाया था सर। अच्छा, हो सकता है रविंदर, आ, हो सकता है, यस मैंने भूल गया। आ, इस क्वेश्चन में पेपर टेलीग्राम पे सेंड कर सकते हैं? यस मैं कर देता हूँ, सेंड कर देता हूँ, टेलीग्राम में भेज देता हूँ मेरा यू इसमें। मैकेनिकल किंग मून बोला mechanical king only Mandal sir, thank you very much. Ravinder, Ravinder तुम्हारा जो है, तुम मुझे पहले जब फ़ोन नहीं किए थे तो उसका पहले फ़ोन कर देना चाहिए था जब पेपर हुआ था, ठीक है। वन इस टू टेन में अगर पहले बुलाया था तो इस बार का ये चीज़ है, तो उसके लिए आप ज़्यादा चिंता ना करें, हो सकता है बुलाया जाए तो देखा जाएगा तब, अभी तक तो हमारा यही रहेगा। अभिषेक राव बोल रहा all correct, mechanical king is only Mandal sir, thank you very much. Jugaad king, जुगाड़ तो आ गया। अभिषेक राव इंक्रीज, पीयूष पीयूष आपने बोला इंक्रीज, बिल्कुल सही बोला, ठीक है, बिल्कुल सही बोला, कोई दिक्कत का विषय नहीं है। प्रीवियस ईयर गेट का ही डैम्पिंग वाला, यस वो प्रीवियस ईयर गेट का ही क्वेश्चन है, यू आर करेक्ट. तो आप बोलेंगे I am working sir Ravinder, ठीक है रविंदर तुमने अगर ये बनाया था, मुझे मैं भूल गया है, ठीक है, तो उसके चक्कर में आ, इस टाइम में अभी जो कोरोना का स्थिति है, कोरोना का स्थिति के हिसाब से मैंने बोला एंड मैं आ, उसका बता रहा था, UPPSC एई का जो हुआ वो मैं बता रहा था, उसके हिसाब से मैं बता रहा हूँ। कट ऑफ क्या रह सकती है, यस राहुल का सबसे बड़ा क्वेश्चन है कट ऑफ क्या रह सकता है, and this is very important also कि कट ऑफ क्या होगा। कट ऑफ हो जाएगा आपका, पहले क्या बोला मैंने, हिंदी में आपको 15 क्वेश्चन आना चाहिए, हिंदी में 15 क्वेश्चन आना चाहिए एंड पेपर वन में 75 प्लस, 100 में 75, तो 100 में 75 प्लस 15, 90 क्वेश्चन आपका पेपर, 90 क्वेश्चन इन पेपर वन, ठीक है, आउट ऑफ 125। तो अगर आपने किया तो जीएस, अगर आपने पेपर वन में 90 क्वेश्चन से ज़्यादा करेक्ट किया तो आप इंटरव्यू कॉल के लिए तैयार रहिए। एंड पेपर टू में क्या है, 10 क्वेश्चन अगर आपने जीएस का कर लिया एंड 80 क्वेश्चन, इसमें भी 90, तो इसमें भी 90, अगर आपने 90 किया, ठीक है 90 किया, sir PCS pre qualified but could not solve 10 question in GS. मैंने बोला ना मनोज, 10 क्वेश्चन मैंने 25 क्वेश्चन में 10 बोला मनोज, मैंने क्यों बोला, क्योंकि क्वेश्चन बहुत डिफिकल्ट आया एंड 25 मतलब 40% कर देना मैंने, क्यों 40%? भाई आपको डिफिकल्ट इतना लेवल का है कि 10 क्वेश्चन भी अगर कर लिया दैट इज सफिशियंट, एंड उसमें 80 तो 90, तो 90 90 180 एंड 130 160, अरे भाई पता नहीं 90 90 180, यस 180 क्वेश्चन है इंटू थ्री मार्क्स, तो मतलब क्या होता है 540। तो मतलब 540 मार्क्स, मैंने क्या बोला था 550 के ऊपर अगर आपका है तो आप 100% इंटरव्यू का प्रिपरेशन तैयारी कर दीजिए, ठीक है। गौरव you are correct, 270 paper 1, 270 paper 2, including GS, including Hindi, everything. अगर आपने 540 कर पाया तो आपको इंटरव्यू में कोई नहीं रोक सकता, जो मैंने पहले बता चुका हूं। सब लोग एक बार देख लीजिए जो मैंने पहले बता रहा था, जो मैंने पहले बता रहा था उसके बारे में, जो मैंने पहले बता रहा था वो पहले देख लीजिए, जो मैंने पहले बता रहा था वो पहले देख लीजिए, उसमें जो मैंने पहले बता रहा था वो पहले एक बार देख लीजिए कितना होना चाहिए। तो I think मैंने इसमें लिख लिख के दिखा रहा था कि आपका यूपी, अ, सिविल सर्विस का जैसा पैट-, पैटर्न है, सेम टाइप का पैटर्न सिविल सर्विस का जैसा पैटर्न है उस सेम टाइप का पैटर्न यहाँ पे फॉलो करता है, सेम टाइप का पैटर्न फॉलो करता है। तो पेपर 1 जो आपका सिविल सर्विस में पेपर 1 मानता है उसी को इस लोग पेपर 1 मानता है, सिविल सर्विस में जो पेपर 2 मानता है उसी को पेपर 2 मानता है। लेकिन क्वेश्चन कॉपी किया है गेट से, <laughs> खुशी का विषय ये है ज़्यादातर क्वेश्चन गेट वाला गेट एग्जाम से कॉपी किया है, जो ज़्यादा लेंदी कैलकुलेशन वाला नहीं था। एंड वो तो एक्सपेक्टेड है क्योंकि गेट का एग्जाम पेपर जो क्वेश्चन जो है बहुत, अ, स्टैंडर्ड होता है, उसके चक्कर में सही किया। एंड जनरल में आपका 75 टू 80 क्वेश्चन आउट ऑफ 100 है, एंड आपका पेपर 2 में टेक्निकल में 80 प्लस आउट ऑफ 100 है, एंड वन इज टू वन पॉइंट टू से 1.3 से मैक्सिमम 1.5 अभी बुलाएगा ड्यू टू कोरोना टाइम। जैसा अभी रविंद्र बता रहा था कि सर ऐसा नहीं है, हमारा 10 भी बुलाता है, 15 भी बुलाता है, बुला, बुला सकता है, कोई बात नहीं। यूपीपीएससी एई में क्या होगा, जनरल में आपका जो दो तीन पाँच सौ, अ, फाइव हंड्रेड थर्टी प्लस था वो आपका आउट ऑफ 750 था। मैंने इसलिए क्या प्रेडिक्ट किया भाई, अगर आपको 550 से ऊपर में है प्लस तो आप इंटरव्यू का प्रिपरेशन तैयारी कर दीजिए, आपको तो 100% मिलेगा। 500 से जो 550 के बीच में है आप लोग जो है रिस्की जोन में हो, हो भी सकता है नहीं हो सकता है। लेस देन 500 जिसका स्कोर है तो वो आप जो है आप निश्चिंत होके गेट के लिए तैयारी शुरू करिए एंड आप जो है आ, आपको इंटरव्यू का प्रिपरेशन करने का चिंता भी नहीं करना है जनरल कैटेगरी। एंड आपका S C S T O B C का उसके हिसाब से कट ऑफ कम होगा। तो मुद्दा बात ये देखा जा रहा है कि यहाँ पे मुद्दा बात ये देखा जा रहा है कि यहाँ पे आप, अ, यूपीएससी के, अ, बारे और बताओ, उसका भी यूपीपीएससी एई के बारे में बताओ। नहीं, यूपीपीएससी एई के बारे में मैंने ऑलरेडी, अ, इसमें, उम, यूट्यूब में सेशन कर चुका हूँ। जो यूपीपीएससी का टॉपर है, यूपीपीएससी का जो, अ, टॉप कैंडिडेट है, इन लोगों के साथ। तो आप यूपी, अगर आपको चाहिए कि भाई यूपीपीएससी एई के बारे में हमें रिजल्ट, अ, जानकारी चाहिए तो आपको क्या करना है?
यूट्यूब में जाके सर्च देना है unacademy Accord, पहले चैनल का नाम, फिर इस S K Mondal मेरा नाम, उसके बाद यूपीपीएससी। जैसे ही सर्च दोगे आपको दिख जाएगा कि मंडल का बहुत सारे वीडियो उसका होगा एंड उसके हिसाब से आपको दिखा देगा। मैं करके दिखाता हूं, कुछ लोग बोलेगा पता, पता नहीं क्या बोल रहा है मंडल। आपके सामने पहले आपको यूट्यूब खोलना है, खोला, उसमें क्या करना है, उसमें जाके आपको क्या करना है, पहले लिखना है you unacademy, Unacademy accord S K Mondal. उसके बाद उसमें दे देना है फिर जो आपको किसके लिए चाहिए, मतलब सर यूपीपीएससी, देखो लिखा है यूपीपीएससी। जैसे आपने दे दिया तो उसके बाद आप देखो कि आपका लिखा दिया preparation strategy by UPPSC topper, ठीक है। उसके बाद चैंपियन स्पीक, अब लेक्चर एग्जाम, ये रविंदर कसाना है। तो तुम अभी जो बता रहे थे, तो जब एग्जाम हुआ था उसके बाद मुझे कॉल करके बताना चाहिए था ना कि मैं आपके साथ वीडियो बनाया था, तो मैंने भूल गया अभी, ठीक है रविंदर, सॉरी फॉर दैट। तो इसलिए जो है कि ये आपका यूपीपीएससी का जैसे अगर स्ट्रेटेजी क्या करना चाहिए, यूपीपीएससी का जो अभी लेक्चरर है उसके एग्जाम के लिए क्या करना चाहिए, रविंद्र से पहले बात हुआ था। अगर आप देखोगे कि जो जो बात बताया गया था इन दैट सेशन, अभी वही वही हुआ है एग्जाम में, वही वही हुआ है, ठीक है। उसके बाद आपका lecturer post temporary permanent, how to prepare for that, इसके बारे में हमने शॉर्ट वीडियो भी बनाए थे, ठीक है। तो ये सब जो चीज़ है कि परमानेंट की नहीं है, ये बहुत बड़ा से था कि परमानेंट होगा कि नहीं होगा, इसके बारे में बहुत ज़्यादा लोचा हुआ था, तब जाके हमने इसमें शॉर्ट वीडियो भी बनाए थे, ठीक है। आ, ये तो रिविजन का स्ट्रेटेजी है। तो ये आपको अगर यूपी पीएससी एई के लिए बात करना है तो this is the video, and UPPSC lecturer के लिए बात करना है preparation strategy, this is the thing. अब इंटरव्यू प्रिपरेशन का भी हम कराएंगे, इंटरव्यू प्रिपरेशन कैसे किया जाए उसके बारे में कराएंगे, लेकिन पहले इन लोगों का आंसर आने दो तब जाए करेंगे। तो इसलिए एक सर्च क्या देना होता है ना, unacademy Accord S K Mondal, फिर जो चाहिए आपको बोला unacademy Accord, इसमें इंटरव्यू, जैसे आपने इंटरव्यू क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे कि उसमें इंटरव्यू का प्रिपरेशन जो है जैसे कैसे करना चाहिए, ठीक है। चैंपियन स्पीक, उसमें आपका how to crack special GD, तो आपका उमेश सक्सेना वर्किंग स्पेशल का किया था, ठीक है। यूपीएससी ये तो अभी चल रहा है भाई, वो तो दिखाता रहेगा। आप जाके चैंपियन स्पीक आपका बार का इंटरव्यू में क्या करना चाहिए, इसका जो है प्रिपरेशन स्ट्रेटेजी, तो आपको सारी चीज दिख जाएगा प्रिपरेशन स्ट्रेटेजी में, तो सारी चीज दिख जाएगा। इंटरव्यू के बारे में जब बोलेंगे तो इंटरव्यू रिलेटेड जो है वो आ जाएगा। तो आप ऐसे करके how to handle controversial question in the, तो आपको सारे चीज इस तरह से दिखेगा। तो आप डायरेक्टली मेरा जो वीडियो है उसको यूज कर सकता है फॉर दैट जो आपको अभी रिक्वायरमेंट है।
तो क्या पेपर टू दिखा दूं एक बार? हाँ, एक बार क्विकली पेपर टू दिखा देता हूं आपको। पेपर टू देखने का जिसका भी इच्छा है पहले एक बार देख लीजिए। The factor affect the volumetric efficiency of the single stage reciprocating compressor, उसमें तो दोनों करता है, डिलीवरी प्रेशर भी करता है, क्लियरेंस रेशियो भी करता है, तो टू एंड थ्री होगा। Pressure drop in a pipe flow directly proportional to the mean velocity, it can be reduce that flow is laminar, बिल्कुल सही बोला, क्योंकि आपका depth of centre of pressure कितना होता है, आपका फॉर्मूला से डायरेक्ट आ जाएगा कितना होता है कि long cylinder of the R radius and the heat flux Q zero, uniform heat generation rate on the rod, आपका क्या फॉर्मूला होता है, डायरेक्ट फॉर्मूला से क्वेश्चन आएगा, वो आप कर सकते हो। Aircraft refrigerator system the pressure at cooling turbine exit is equal to cabin pressure, नहीं तो आपका नहीं निकलेगा तो बंदा सारे बंदा का तेल निकल जाएगा जो केबिन में बैठा है। ये आपका इतना केजी मास है, इसमें डायरेक्ट डेटा पुट करना है, आंसर आ जाएगा। And cavitation of the turbine कहाँ होता है ना, कैविटेशन जहाँ पे प्रेशर लो होता है, प्रेशर किधर लो होता है, इनसाइड, जहाँ पे आपका एंट्री होता है वाटर का, तो वहां पे तो आपका प्रेशर ज्यादा है ना, तो आपका टर्बाइन का जब बोला जाएगा एंट्री में प्रेशर ज्यादा है तो क्यों होगा, प्रेशर लो होना चाहिए तो एग्जिट में प्रेशर लो होता है। अगर यही चीज पंप में होगा, पंप का एंट्री में होता है, भाई जहां लो प्रेशर होगा उधर में कैविटेशन होगा ना, तो आपका एंट्री में इतना भर भर के प्रेशर है वहां पे क्यों कैविटेशन होगा, तो एग्जिट के साइड में होगा, उसमें कौन सा होगा, आउटलेट, आउटलेट साइड में होगा। And across the normal shock उसमें क्या होता है, आपका इंक्रीज होता है। फिन्स एंड यूज, फिन्स क्या करता है, फिन्स आपका हीट ट्रांसफर बढ़ाने के लिए यूज होता है। एंड कार्नोट इंजन में कार्नोट का इसका एफिशिएंसी पुट करे, एफिशिएंसी पुट करके आंसर निकाल दे। सीओपी, हाँ एक बहुत तो तोप क्वेश्चन दिया था, COP of a domestic refrigerator as compare to that of air conditioner is generally, बताओ क्या होना चाहिए, आप सुन के आंसर दे सकते हो, एंड अगर डेटा रहता है तो आप तो आंसर दे ही सकते हो, बट सुन के भी बता सकते हो। एसी जो होता है उसका हमने बड़ा बड़ा आउटलेट बना के हम बाहर में रखते हैं, बट एक रेफ्रिजरेटर का इतना बड़ा बना दूं तो घर में रखने का इच्छा नहीं होगा, तो उसके चक्कर में बोला गया कि उसमें हम कॉम्प्रोमाइज करते हैं इस रेफ्रिजरेटर के केस में कि हमारा थोड़ा कॉम्प्रोमाइज है, उसके चक्कर में उसका सीओपी उतना अच्छा नहीं है, इसलिए आप देखेंगे कि उसमें जो एनर्जी एफिशिएंसी है उतना अच्छा एनर्जी एफिशिएंट नहीं होता है वो। तो इसके चक्कर में आप बोलेंगे आपका सीओपी डोमेस्टिक रेफ्रिजरेटर का कम होता है, और वो मतलब वो हमारा खुद का कारण से कम किया गया। अगर लोगों के घर में बोलेंगे इतना बड़ा सा हमारे पास एक रेफ्रिजरेटर रहेगा, उसके लिए आउटसाइड में और एक डक्ट रहेगा, वो डक्ट जाएगा उसके बाद जाके वहां से आएगा, तो बंदा पगला जाएगा, सब लोग अफोर्ड भी नहीं कर पाएगा। उस एसी सबको अफोर्ड नहीं करना है, बट फ्रिज तो सबको अफोर्ड करना है ना, तो उसके चक्कर में हम थोड़ा सा उसमें सीओपी कम करके बना बना देते हैं। Dryness factor of the steam sample आपका थ्रोटल के बाद कैलोरीमीटर इतना है, सेपरेटिंग कैलोरीमीटर, अरे भाई मल्टीप्लाई होगा root over X one X two होगा तो पॉइंट सिक्स फोर होगा, point eight point eight multiply हो जाएगा। स्पार्क प्लग का गैप कितना होता है, पॉइंट टू से पॉइंट फोर मीटर होता है, तो आपका इतना का स्पार्क प्लग का प्लग का गैप भी मिल गया। ये आपका थोड़ा सा डायग्राम देख के पता चल गया कि ये जो इस तरह से आ रहा है तो आपका ये जो T one and T two है, T one and T two है, इसमें हीट ट्रांसफर हो रहा है।
एंड उसमें जाके स्टेडी स्टेट है हीट ट्रांसफर विथ वेरिएबल के, तभी आपका स्ट्रेट लाइन ना होके ऐसे आया है वेरिएबल के। एयर वॉशर नाम से तो एयर वॉशर बोल रहा है, लेकिन एक करता क्या है मतलब सर वो आरएसी में यूज होता है एंड उसमें इसमें सारे चीज डिह्यूमिडिफायर, ह्यूमिडिफायर, डीह्यूमिडिफायर, फिल्टर सारे काम वो कर सकता है, ये सारे काम कर सकता है। वर्क आउटपुट हमें एसआई इंजन का क्या होगा, साइकिल है शोन इन द फिगर, इसमें कौन सा साइकिल है, ये आपका पीवी डायग्राम टीएस डायग्राम में जुगाड़ लगाने बोला, बोला गया। एंड ये जितना भी क्वेश्चन है ऐसा नहीं कि नया क्वेश्चन है, सारे गेट का आईएस का उठा उठा के क्वेश्चन दिया गया, ठीक है। Compressor ratio of the compression ratio of the jet engine is proportional to jet engine में कंप्रेशन रेशियो कौन सा होता है, तो ये सब सारे जुगाड़ लगा के बताते हैं। पीटोट स्टैटिक ट्यूब में कौन सा, कौन सा हेड निकलता है, ठीक है, वह इतना डायमीटर है, कोटेड विथ एनामल पेंट आपका दे दिया गया, आपका के दे दिया गया, तो आपका क्या होगा के बाई एच करके आपका ये सब मिल जाता है। ये सब सारे क्वेश्चन सिंपल, ये फॉर्मूला डायरेक्ट है, gamma minus N by gamma minus one and work adiabatic steam हो गया, liquid metals of the thermal boundary layer drops this. तो मतलब इतना सारे क्वेश्चन मैं थोड़ा सा आगे बढ़ा देता हूँ, बेटर है कि इतना यहाँ पे टाइम वेस्ट ना करके आपका मैं इसका मेरा, मेरा टेलीग्राम चैनल में दे देता हूँ। तो मेरा टेलीग्राम जो चैनल है उसमें आप लोग देख लीजिए, उसमें मैं दोनों पेपर को अभी भेज देता हूँ, that will be better and you can access that. चलो ठीक है, बाय बाय, खुश रहें। If you have any question tell me, अगर आपका कोई भी डाउट है बताओ। सारे कॉपीड है क्वेश्चन, ठीक है, एक हंड्रेड परसेंट सही बोला आपने, ठीक है। पूछू, you are correct. Sir how to crack this, देखो हाउ टू क्रैक दिस, ठीक है। Abhishek love you, thank you very much Abhishek, खुश रहो। If anyone has any question you can ask now, ठीक है। ये क्वेश्चन बहुत बहुत इजी है, आपने तो पूरा मैकेनिकल इंजीनियरिंग को इजी बना दिया, थैंक यू वेरी मच। ये मेरा जुगाड़ है। सर केमिकल इंजीनियरिंग के लिए क्या स्ट्रेटेजी बनाया जाए? नहीं वो मैं नहीं बता सकता, मैं मैकेनिकल का बताऊंगा भाई, जिसमें मेरा फील्ड नहीं है मैं क्यों बताऊं, ठीक है। एंड फॉर यूपीपीएससी एई के लिए हिंदी और जीएस का जुगाड़ बताइए, कोई जुगाड़ नहीं लगा रहा लग रहा है। देखो हिंदी का जुगाड़ मैं बोला था कि बाकी आयोग का जितना भी एग्जाम है, बाकी आयोग का जितना भी एग्जाम है, आ, आ, आयोग का जितना भी क्वेश्चन है, वो सारे क्वेश्चन जो है आपको करना है। अगर आप वो नहीं करोगे तो इन बनेगा नहीं, कि वहीं से आता है, वहीं से आता है। बाकी आयोग का जितना भी एग्जाम है उसका पेपर उठाइए, ठीक है, उसका पेपर उठा के वो सॉल्व करिए, तभी हो पाएगा। ये कोई मूंगफली नहीं है, Hindi is not easy subject. And Gaurav ने पूछा था कि sir please theory of machine YouTube पढ़े प्लीज़, आपका जुगाड़ मस्त था। हाँ यूपी वो होगा बट अभी नहीं, अभी मैंने पहले उसका बाकी हमारा जो प्लस कोर्स है उसमें ख़त्म करूँगा, उसके बाद ऑब्वियसली मैं यूट्यूब में कराऊंगा। टेलीग्राम चैनल का नेम क्या है? टेलीग्राम चैनल का मेरा लिक्विड ये दे देता हूँ आपको, टेलीग्राम, टेलीग्राम मेरा टेलीग्राम चैनल, तो मंडल का टेलीग्राम चैनल में आपको ज्वाइन करना है। ये आपका माँ ग्रुप है एंड इसमें शेयर कहाँ से होता है भाई, शेयर ग्रुप कैसे शेयर होता है, या शेयर मिल गया, कॉपी किया मैंने आपको पोस्ट, नहीं नहीं वो तो पोस्ट करने भी नहीं देगा उसमें टेलीग्राम चैनल, इसमें यूट्यूब में क्या करता है पोस्ट करने भी नहीं देता है। तो मैंने जैसे लिंक पोस्ट करूंगा तुरंत लोग डिलीट कर देगा। देखो मैंने पोस्ट कर रहा हूँ, एक सेकंड में डिलीट कर देगा। और इसके अंदर अगर आपने डाउनलोड कर सकते हो तो कर लो। One stop solution for Mandal jugaad case you can this that is H T T P T me S K Mandal माँ, ठीक है, एस के मंडल माँ ऑन टेलीग्राम सर्च करने से भी आ जाएगा। मून बोल रहा है ऐसे, एस के मंडल माँ ऑन टेलीग्राम सर्च करने से भी आ जाएगा, ठीक है। सर गेट में आपका आशीर्वाद दीजिए, गेट के लिए मैं हमेशा तैयार हूँ, अभी भी मैं सारे चीज़ कराऊंगा, ठीक है। तो मैंने एक लिंक दिया हूँ, उस लिंक में देखो नीचे लिखा एच टी टी पी डॉट आपका T dot M E S K Mandal माँ एम डबल ए, जैसे लिखोगे आपका ये टेलीग्राम चैनल खुल जाएगा एंड उसमें मैं ये दोनों पेपर अभी पोस्ट कर रहा हूँ। गेट में आपका आशीर्वाद दीजिए। देखो गेट के लिए अभी जो मैं कर रहा हूँ वो ध्यान रखे, आ, गेट के लिए सबसे इंपॉर्टेंट बात है, जितना पहले पढ़ाया था तो पढ़ा दिया एंड उसके बाद आपका क्या करना है, जो जितना पढ़ाना था पहले तो पढ़ा चुका हूँ, उसके बाद क्या करना है, ये थोड़ा थोड़ा क्वेश्चन भी बढ़ाते रहे। उसके बाद क्या करना है ना, उसके बाद आपको प्रैक्टिस, तो हम कराएंगे क्विक Revision, प्रोडक्शन, सोम एंड बाकी जो एफ ए सीरीज है उसका टाइम ऑलरेडी बढ़ा चुका हूं और वो टाइम और बढ़ता रहेगा, बढ़ा के आपको जो है मैक्सिमम जितना मैं कवर कर सकता हूं मैं कर दूंगा। तो I am always with the student. तो इसके चक्कर में ये सब तो सुन के होता है क्वेश्चन भाई, सुन के, ये सब क्वेश्चन सुन के आंसर सी आपका सी रहेगा। Which of the following refrigerant has maximum latent heat of their normal boiling point, तो वाटर तो है नहीं, तो आपका एन एच थ्री हो जाएगा। Vapour pressure is the characteristic fluid property involve in the phenomenon of this. ये सब सारे जो है कि आपको सुन सुन के ही क्वेश्चन का आंसर देना है। सारे क्वेश्चन कॉपी करके बनाया गया, गेट से एंड I S से कॉपी किया, क्योंकि ये बाकी चीज का कॉपी करना आसान नहीं है। जैसे इसमें हीटिंग होगा कि कूलिंग होगा उसके हिसाब से आपका ये इसका पावर डिपेंड करता है ना। अच्छा, इसलिए बंदा बोल रहा है कि आपका सारे उसी से आया है, क्योंकि ये सब फॉर्मूला हमने हीटिंग बोला पॉइंट फोर होगा, कूलिंग होगा तो पॉइंट थ्री होगा। तो ये सब फॉर्मूला हमने पढ़ा पढ़ा के रटा रटा के बंदा को भेजे थे कि ये करके जाओ, वही आया है, वही आता है, वही आएगा। ब्लैक बॉडी इसका एब्जॉर्प्टिविटी नॉट वेरी, ये सब सारे जो क्वेश्चन है ये उसी का जो हमने पढ़ा रहे थे अभी इसमें एफ ए सीरीज में वहीं से आ गया और आता भी रहेगा। जो भी क्वेश्चन है ऐसे सारे आता भी रहेगा। इसके चक्कर में थोड़ा कट ऑफ जो हमने बोला वो थोड़ा ध्यान रखे। जो कट ऑफ मैंने बोला वो थोड़ा ध्यान रखे, क्योंकि वही ज़्यादा आपका इंपॉर्टेंट है। जो लोगों ने एग्जाम दिया उनका दिल का आरमा एक ही है कि सर कट ऑफ बता दीजिए। तो मैंने क्या बोला, अगर आपको 550 से प्लस है तो आप अभी इंटरव्यू का तैयारी शुरू कर दीजिए। अगर 500 से 550 है आप थोड़ा रुकिए, रिजल्ट आने दीजिए, उसके बाद करिएगा। और 500 से अगर आपका लेस है तो जनरल कैटेगरी में तो आप जो है उसका उम्मीद छोड़ दीजिए। ये मैंने बोला हूँ and this is prediction, and prediction से जनरली मैच करता है, फिर देखा जाएगा क्या होता है। I think जो है मेरा प्रिडिक्शन जनरली ठीक ही रहता है। आप इस बार देखते हैं कितना स्टूडेंट कितना करके आया है, जितना भी स्टूडेंट मुझे भेजा है अकॉर्डिंग टू that मैंने प्रिडिक्शन कर रहा हूँ। Engineering mechanics and design plus पर सारे होगा, सारे होगा, बट एक मैं एक आदमी हूँ, एक इंसान हूँ, अकॉर्डिंग टू that हम एक एक करके करते जाएंगे, ठीक है। Can you speak Malayalam sir? ओ हो हो, can you speak Malayalam? I am Bengali person, so I I know Hindi थोड़ा थोड़ा, English and Bengali. I know three language, in three languages I can speak, other than this I can not. Okay, चलो बाय बाय, खुश रहे एंड uh, फिर मिलते हैं। एंड जिसका भी जो दिल का अरमा है आप मुझे व्हाट्सएप में मैसेज कर सकते हैं। एंड uh, जो भी मैंने बोला उसमें दुखी ना हो, अगर कोई हमने गलत बोला भी है, ठीक है, बट मंडल गलत बोलता नहीं है, ये भी ध्यान रखें। एंड uh, इसके बाद खुश होके गेट का प्रिपरेशन किया जाए। हमेशा ध्यान रखें, हमेशा ध्यान रखें, जब तक हाथ में अपॉइंटमेंट लेटर नहीं आ जाता है। एंड यूपीपीएससी के केस में दूसरा भी है, इन लोगों का जब अपॉइंटमेंट लेटर देने के बाद भी कैंसिल कर देता है, ऐसा भी हुआ है। इसलिए जब तक आपका ज्वाइनिंग नहीं हो जाता है इस एग्जाम में, जब तक आपका ज्वाइनिंग नहीं हो जाता है तब तक आप प्रिपरेशन ना छोड़े। बाद में ये मत बताना कि मुझे तो बहुत अच्छा एग्जाम चला गया था और उम्मीद कर रहा था मैंने तो यूपी में हो ही जाएगा यूपीपीएससी में, एंड उसके चक्कर में मैंने गेट में अच्छा से नहीं किया। नो, पहले अभी रिटर्न हुआ, फिर इंटरव्यू होगा, फिर रिजल्ट निकलेगा, फिर अपॉइंटमेंट लेटर आएगा, मेडिकल होगा, फिर अपॉइंटमेंट लेटर निकलेगा, फिर आपको ज्वाइनिंग होगा। और जब तक यूपीपीएससी में ज्वाइनिंग नहीं दे देता है उससे पहले कभी भी आयोग कुछ भी एग्जाम कैंसिल कर सकता है। अपॉइंटमेंट लेटर आपके पास आने के बाद भी कैंसिल हुआ है, ऐसा भी रिकॉर्ड है। तो इसके चक्कर में आप इसमें खुश होकर डीजे ला के ना चलना ले कि भाई मेरा तो हो जाएगा। आप पहले ज्वाइनिंग हो जाए उसके बाद आप भरोसा कर सकता है।
बिफोर दैट आप गेट का प्रिपरेशन, आईएएस का प्रिपरेशन, बाकी एग्जाम का प्रिपरेशन कंटिन्यू करें, जारी रखें जब तक ज्वाइनिंग नहीं हो जाता है। इसलिए मंडल का जो जुगाड़ है, पहले मैं बोलता था कि जब तक अपॉइंटमेंट लेटर हाथ में ना लग जाए, मैं अभी बोलता हूं कि जब तक आपका ज्वाइनिंग नहीं हो जाए तब तक आप प्रिपरेशन ना छोड़े, फुल एनर्जी के साथ गेट का एंड आईएएस का प्रिपरेशन में लगे रहे। चलो bye bye, I am stop, I am stopping the streaming.